सभी किसान साथियों एवं बुजुर्गों को हमारा नमस्कार। किसान साथियों, आज हम पालक की बुआई करने चल रहे हैं हम अपने खेत में। ये हमारा एक बीघे का खेत है और हमने ये नाली बना के रखी है, आप देख सकते हैं। अभी इसमें नाली बनाई जाएगी तो अभी ये बुआई की जाएगी। तो इसकी जो है अभी जुताई हो चुकी है, खेत जो है एकदम भुरभुरी मिट्टी से मिट्टी हो चुकी है। rotavator से इसकी जो है दो बाह तक जुताई की गई है। किसान साथियों, अभी हम आपको दिखाएंगे कि इसकी कैसे छिटाई की जाती है और बीज को कैसे मिलाया जाता है, इसमें हम कौन-कौन सी खाद डालेंगे। तो किसान साथियों, वीडियो में आप साथियों, ये हमारी जो है दस किलो डाई है इसमें और ये जो है रिजेंट डाल दिया गया है। अब इसका जो है एक साथ मिक्सचर किया जाए। इसमें हम जो है माइको राजा जो है, मैंने पिछली वीडियो में भी काफ़ी बार माइको राजा के बारे में बताया, तो इसमें थोड़ा सा माइको राजा का भी प्रयोग करेंगे खेत में डालने के लिए। ये किसान साथियों एक बीघे का रिस्पॉन्स है, इसमें माइको राजा बस करिए, इतना बहुत है। माइको राजा, अब ये दोनों खाद को एक साथ में आप मिक्स करिए। किसान साथियों, आप देख सकते हैं ये सब खाद जो है एक साथ मिक्स की जा रही है। पहले आप खाद को पूरी मिला दीजिए एक साथ, पूरा ये खाद जो है एक साथ जो है मिक्सचर की जा रही है किसान साथियों, आप देख सकते हैं। और जब ये टोटल मिक्सचर बना दिया जाएगा, इसके बाद में इसमें जो है आ जाएगा पांडे सीड का जो है मेरा जो अभी पलाकी है वो हम इसको इसमें मिक्सचर करेंगे। ये किलो जो बीघे में डाला जाता है किलो, ये लगभग दो किलो लगता है एक बीघे में। किसान साथियों, हम अभी जो है आपको दिखाएंगे, वीडियो में आप रेगुलर बने रहिए। किसान साथियों, आपको हम ये भी दिखाएंगे कि कैसे ये छींटा जाता है। उसके बाद में हम ये भी दिखाएंगे कि नाली जो है कैसे हम बनाएंगे। बरसात का टाइम है तो बरसात में जो है इसकी नाली कैसी रहेगी वो भी हम आपको वीडियो में दिखाएंगे। रेगुलर आप में किसान साथियों वीडियो में बने रहिए अगर पलाकी की आपको खेती करनी है तो। किसान साथियों, ये हमारी पलाकी है, इसको सामने से थोड़ा दिखाइएगा, इधर इसका करिएगा वो। किसान साथियों थोड़ा नीचे रखिएगा, वीडियो में नहीं आ रहा। ये हमारी किसान साथियों देखिए ध्यान से, ये है पलाकी हमारा पांडे सीड का है और कितना अच्छा है ये। इसकी इसको काटिए थोड़ा सा, काट के इसमें मिलाइए। किसान साथियों, अब ये जो है इसकी कटिंग की जा रही है और अब इसमें जो है ये मिक्सचर किया जाएगा। तो हम आपको दिखाते हैं इसका बीज जो है कैसा होता है, वो हाथ में लेंगे तो दिखाएंगे। देख सकते हैं किसान साथियों, ये पलाकी का जो है बीज है, आप देखिए ध्यान से गौर से देखिएगा, ये पलाकी का बीज है, आप देख सकते हैं। मिलाइए इसमें। किसान साथियों, ये जो है पलाकी का बीज जो है इसमें मिलाया जा रहा है, आप देख सकते हैं। और आप वीडियो में बने रहिए, जो है काफ़ी अच्छे से वो है। आप सारी पैकेट को कट करिए, चार पैकेट है किसान साथियों, चारों पैकेट को जो है इसमें मिलाया जाएगा। उसके बाद में जब छिड़काव किया जाएगा तो छिड़काव भी जो है आपको इसका खेत में जब मिलाया जाएगा, डाला जाएगा, तब वो भी आपको दिखाया जाएगा खेत में जो है कैसे डाला जाता है किसान साथियों। किसान साथियों, ये अब मिलाई जा रही है उसमें खाद में, आप देख सकते हैं इसको प्रॉपर तरीके से आप खाद में पूरा मिक्सचर करेंगे। एक अच्छे उसमें कि ये पूरी तरीके से खाद में जो है मिल जानी चाहिए कि आपको एक साथ जो है सारे बीज जो है मिले होने चाहिए खाद में और खाद भी एक साथ मिक्सचर हो जानी चाहिए ताकि जो है छिड़काव जब हो तो जहाँ पे खाद पड़े और वो पड़े सारी चीज़ें बराबर मात्रा में जाएँ ताकि जमाव जिसे बोलते हैं जर्मिनेशन वो काफ़ी अच्छी मात्रा में हो और पौधे जो हैं सारी जगहों पे एक साथ दिखें। किसान भाइयों, आप देख सकते हैं ये कैसे मिलाया जा रहा है। इसको एक आप प्रॉपर तरीके से आपको मिलाना है कि ताकि समस्याएँ ना आएँ। और मेरी पिछली वीडियो भी आई थी पलाकी के बारे में मैंने बताया था और ये भी मैंने बताया था कि मैं पलाकी की खेती करने जा रहा हूँ। अभी आ, मेरे यहाँ पलाकी की बुआई होगी। किसान साथियों, ये मेरा एक बीघे का प्रोग्राम है, आप देख सकते हैं। साथियों, अब ये जो आप देख सकते हैं ये पालक की बुआई की जा रही है। आप देख सकते हैं कि कैसे जो है बुआई की जाती है खेत में। अभी हम जो है आपको सामने से भी दिखाएंगे कैसे बुआई की जाती है, आप देख सकते हैं। आप इसकी जो है एक साथ ऐसे ही छिटाई कर देंगे, उसके बाद में जो है आपको इस पे जो है नाली बनाना होगा कि नाली जो है कैसे बनाई जाती है। वीडियो में प्रॉपर तरीके से किसान भाइयों हम वो भी दिखाएंगे। अभी आप वीडियो में कंटिन्यू बने रहिए, कैसे इसकी बुआई की जा रही है प्रॉपर वो आपको देखने को मिल जाएगा, ताकि आप अगर अपने यहाँ पालक की बुआई कर रहे हैं तो कोई दिक्कत ना आए। किसान साथियों, आप देख सकते हैं कैसे पालक की बुआई की जा रही है। किसान साथियों, आप पालक की बुआई देख सकते हैं कैसे की जा रही है। किसान साथियों, ध्यान से देख सकते हैं आप, पालक की बुआई ऐसे की जाती है। किसान साथियों, अभी हम आपको दिखाएंगे कि इसमें मेड़ी कैसे बनाई जाती है। किसान साथियों, वीडियो में आप बने रहिए। किसान भाइयों, ये जो खाद है वो छीटी जा चुकी है। अभी आप देख सकते हैं ये सामने का जो पूरा एरिया है, यहाँ पे जो है ये मेड़ी मारी जा चुकी है इस साइड में। लगभग चारों तरफ इधर पूरा जो है कंप्लीट हो गया। मैं आपको खेत पूरा घुमा के दिखा सकता हूँ, आप देख सकते हैं। और अभी का जो इधर का एरिया है पास का, ये भी हम आपको दिखा दे रहे हैं। साथ में देख सकते हैं कि इधर भी लगभग लगभग जो है ये नाली कंप्लीट हो चुकी है। अभी जो है इधर थोड़ा सा आ, काम चल रहा है इस साइड में, बस थोड़ी सी बची हुई है, अभी ये भी कंप्लीट हो जाएगी। किसान साथियों, हमने जो है इस पे सोचा है कि अभी जब ये मेरी पालक जो है निकल जाएगी, आप देख सकते हैं पालक की जो मैंने मेड़ी बनाई है इतनी चौड़ी है, ज़्यादा गहरी इसकी नाली नहीं बनाई जाती है, जो गहराई होती है इसकी ज़्यादा नहीं होती, क्योंकि अगर आप गहराई कर देंगे तो बीज जो होगा इसका मिट्टी जब आप उठा के फेंकेंगे तो बहुत नीचे चला जाएगा, फिर जमने में भी समस्या आएगी और जमाव भी बहुत कम कम होगा।
और ऐसे करने से जमाव जो है काफ़ी अच्छा आएगा। किसान साथियों, अभी हम इस पर क्या करेंगे कि इस पर हम मिर्च लगा देंगे। अब जब हमारा वो निकल जाएगा, पालक निकल जाएगी, पालक जब हम निकाल देंगे इस पर जो है फिर हम मिर्च लगाएंगे। मिर्च की नर्सरी हमारी जो है मिर्ची की पड़ चुकी है अभी, तो हम इसका ट्रांसप्लांट कर देंगे। उसके बाद में फिर इसकी गुड़ाई मिर्ची की करवाएंगे। अभी तो ये लगभग एक बीघा के आसपास में आप देख सकते हैं, ये हमने नाली बनाई है छोटे वाले समरसेबल से छींचने के लिए, जो घर वाला होता है उसी से हम इसकी अगर पानी की ज़रूरत पड़ती है तो इसकी जो है हम किसान साथियों सिंचाई करेंगे। किसान साथियों, ऐसी ही वीडियो देखने के लिए मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार और धन्यवाद।